तो यह बहुत ही कम तल में मियाज बनाओंगी तो चलिए पहले कड़ाई को गरम कर लेते हैं और उसमें दो से तीन चमच तक तेल डालते हैं अभी तेल गरम हो गया है अभी इसमें हम एक चमच राई डालते हैं और उसके बाद एक चमच जीरा डालते हैं और यहां पर हींग मेने थोड़ा सर लेया है तो हींग डालते हैं और उसके बाद मैं इसमें अध्रक डालूँगी और दो हरिमिर्स लिया है इसे भी डालूँगी और अध्रक मैंने यहां पर ब्रेटेड अध्रक लिया है तो अभी इन सबी चीजों को थोड़ा सा फ्राये हल्का सा फ्राय कर लेंगे तो मैंने यहां पर लावकी को पहले से उबाल लिया था थोड़ा सा नमक और हल्दे दे कर इसे उबाल लिया था आप चाहे तो कच्चा भी यूज कर सकते हैं लेकिन कच्चा थोड़ा टाइम लगता है तो इसलिए मैंने पहले से उबाल लिया था इसको और अभी इसको हमें इस कड़ाई पर डालना है और इसे इसका जो पानी है उसे अच्छी तरह से इसे ड्राइ करना है और इसमें अभी मैं स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूं क्योंकि मैंने पहले नमक डाला था थो थोड़ा सा और नमक डाल रही हूं इसमें और इसमें अभी में जो कस्मेरी लाल मिर्च है वो मैं डाल रही हूँ एक चमच इसे डालने से इसका कलर थोड़ा अच्छा दिखने लगएगा तो इसलिए मैंने कस्मेरी लाल मिर्च पाउडर डाला है आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं और इसमें अभी मैं एक चमच गरम मसाला डाल रहे हूँ तो अभी ये लगबख हो गया है और अभी इसमें मैं धन्या पता डालूँगी तो ये बन गया मेरा लावकी की सबजी आपने देखा मैंने इसमें प्याज लेसुन यूज नहीं किया है और बहुत ही कम तल में ये बन गया है तो आपको ये रेसिपी कैसा लगा मुझे जरूर बताना थांक्यू को वाचिंग मैं वीडियो धन्यबाद